क्या आपको पता है बैंगन एक सबजी नहीं बलकि एक पल है क्योंकि यह फूल से बनता है और एक बड़ी जानकारी क्या आपको पता है कि बैंगन को इंगलिश में एग ब्लांट क्यों कहते हैं 17th century के time पे Europeans ने notice कि बैंगन जो बिलकुल सफेद और अंडे की तरह दिखने में लगती है तब से उन्होंने इसे एक प्लांट कहना शुरू कर दिया और यह वर्ड जो है इंगलिश में इतना popular हो गया कि हम अब बैंगन को इंगलिश में ब्रिंजल या फिर एक प्लांट भी कह तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक बैंगन खरीते समय आप इस चीज़ का ध्यान रखे बैंगन अगर हलका होता है तो उसमें दाने कम या नहीं होते हैं चलिए इसे हम इस तरह से काटेंगे और इसकी ठीकनिस कुछ इस तरह से होनी चाहिए ना जादा ना कम चलिए इसे ह मसाले की तैयारी महा पर ले रही हूं एक चमच लैसुन पेस्ट, आदा चमच हल्दी, आदा चमच लाल मिर्च पौदर, एक चमच दन्या पौदर, एक चमच जीरा पौदर और स्वादर नमक और थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम कुछ इस तरह से पेस्ट बना slice को फ़लाना है और थोड़ा थोड़ा करके उसमें मसाले इस तरह से लगाना है लगाने के बाद हम उसे उल्टी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ भी हम मसाले को इस तरह से लगा देंगे चलिए दूसरी तरफ मैं कर रही हूँ एक पैन को गर्म जब पैन अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो मैं इसमें डाल रही हूँ सरसो का तेल आप कोई भी कुकिंग ओयल का इस्तमाल कर सकते हैं अब हम लो फ्लेम कर लेंगे और इस तरह से बैगन को उसमें पहला कर बनाएंगे हम बीच बीच में चेक कर लेंगे कि ये हुआ है या नहीं लेकिन हम इसे बार-बार पलट कर नहीं पकाएंगे एक तरफ हमें इसे पूरी अच्छी तरह से गुल्डन ब्राउन हो जाने देना है उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे और बस हम इसे दो बार ही पलट रहें और सीधे उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे तो मैं इसे निकाल लेती हूँ दोनों तरफ गुर्डन ब्राउन हो चुके हैं एक टिशू पेपर के ओपर निकाल रही हूँ ताकि एकसे सोयल उसका चला जाए अब अगर पैन में ओयल कम है तो हम थोड़ा सा एकस्ट्रा ओयल एड कर लेंगे और एक दूसरा बैच भी इसी तरह से रेडी कर लेंगे तो ये है अब सर्फ करने के लिए रेडी हम इसे कह सकते हैं दाल और चावल के साथ ये बहुत अच्छे लगते हैं पराठे या रोटी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं ये किनारे से क्रिस्पी, मसालेदार और बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी होते हैं खाईए इसका अनंद लीजिए और मुझे बताईए आपको कैसा लगा मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीजियो में विल्देन कीप इटिंग और टेक करे